मित्रों नमस्कार, एक बार फिर से हाजिर हैं हम आपके साथ उत्तर प्रदेश प्रश्नों के साथ। मित्रों कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और पढ़ाई अच्छे से कर रहे होंगे। साथियों देखिए मौसम थोड़ा चेंज हो रहा है तो इस टाइम पे आप थोड़ा अपना ख्याल करिएगा, नहीं तो जुकाम और खांसी जरूर ले लेंगे हमारी तरह। ठीक, तो आइए प्रश्नों को देखते हैं मित्रों। प्रश्न नंबर एक है साथियों, नितिन गडकरी ने किस राज्य में सात राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन किया? ये करंट का क्वेश्चन अभी हाल ही में इन्होंने उद्घाटन किया है, तो किस राज्य में किया है मित्रों? ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है बिहार, ऑप्शन डी है छत्तीसगढ़। तो नितिन गडकरी ने अभी हाल ही में सात राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन किया है, ये अपने उत्तर प्रदेश से किया है और उत्तर प्रदेश के बलिया जिले से। कहां से? बलिया जिले से। उत्तर प्रदेश के बलिया जिले से ये सात राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। और उत्तर प्रदेश का बलिया जो है अपने राज्य का सबसे पूर्वी जिला है। ठीक, कैसा जिला है? सबसे पूर्वी जिला है। तो इसमें ऑप्शन ए सही हो जाएगा साथियों। अगला प्रश्न है, भारत के कुल खनिज उत्पादन में उत्तर प्रदेश का भारत कितने प्रतिशत है? उत्तर प्रदेश में कुल खनिज उत्पादन कितना होता है पूरे भारत का? तो ये होता है साथियों पांच परसेंट होता है। वो भी बहुत महत्वपूर्ण खनिज नहीं पाए जाते, कुछ कम ही पाए जाते हैं, वो भी कितने पाए जाते हैं? पांच परसेंट पाए जाते हैं। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है साथियों, सितार वादक पंडित रविशंकर का संबंध उत्तर प्रदेश के किस घराने से है? सितार वादक पंडित रविशंकर प्रसाद का जन्म या संबंध है उत्तर प्रदेश के किस घराने से है? ऑप्शन ए है साथियों आगरा घराना, ऑप्शन बी है बनारस घराना, ऑप्शन सी है लखनऊ घराना, ऑप्शन डी है मेरठ घराना। तो पंडित सितार वादक पंडित रविशंकर का जन्म ये उत्तर प्रदेश के किस घराने से साथियों? ये बनारस घराने से। किस घराने से थे? ये बनारस घराने से थे। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है मित्रों, राजा वेणु का किला उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? राजा वेणु का किला उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? तो इस कलर से कुछ इसमें रिलेट करके अगर कोई देख रहा है तो इसको देखिएगा, अगर रिलेट कर पाओ तो इसमें उत्तर है इसी का। ठीक, एक रहस्यमय उत्तर है। ऑप्शन ए है मित्रों शामली, ऑप्शन बी है पीलीभीत, ऑप्शन सी है मिर्जापुर, ऑप्शन डी है सहारनपुर। तो राजा वेणु का किला उत्तर प्रदेश के किस राज्य में है, किस जिले में है साथियों? ये पीलीभीत में है। कहां पर है? पीलीभीत में है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। और शामली जो है ये पश्चिमी जिला है, अपने प्रदेश का पश्चिमी जिला है। ठीक, बलिया पूर्वी जिला है और शामली जो है पश्चिमी जिला है।
अगला प्रश्न है मित्रों, उत्तर प्रदेश के किस जिले में उर्वरक कारखाने स्थित हैं? उत्तर प्रदेश के किस किस जिले में उर्वरक कारखाने स्थित हैं? तो ऑप्शन ए है बरेली, ऑप्शन बी है प्रयागराज, ऑप्शन सी है गोंडा, ऑप्शन डी है उपर्युक्त सभी। तो इन सभी जिलों में उर्वरक कारखाने स्थित हैं। ठीक, कहाँ कहाँ पर है? बरेली में है, प्रयागराज में है और गोंडा में है। बरेली का कौन सा है? आंवला है, एक क्षेत्र है, जगह है आंवला। ठीक, यहाँ का कौन सा उर्वरक संयंत्र है? आंवला है। और इसी को अभी हम कुछ दिन पहले आपको पढ़ाए हैं, नैनो यूरिया प्लांट के रूप में भी इसको परिवर्तित किया गया है। किसके द्वारा? अमित शाह द्वारा, गृह मंत्री अमित शाह द्वारा। और प्रयागराज का कौन सा है? ये फूलपुर है, फूलपुर, फूलपुर जो है उर्वरक संयंत्र, ये कहां पर है? प्रयागराज में है। ठीक, तो इस दोनों को आप देख लीजिएगा। अगला प्रश्न है साथियों, उत्तर प्रदेश का सो विंडो के रूप में उत्तर प्रदेश के किस जनपद को जाना जाता है? उत्तर प्रदेश के सो विंडो के रूप में किस प्रदेश को जाना जाता है साथियों? ऑप्शन ए है नोएडा, ऑप्शन बी है गाजियाबाद, ऑप्शन सी है गौतम बुद्ध नगर, ऑप्शन डी है मेरठ। तो उत्तर प्रदेश के सो विंडो के रूप में किस जनपद को जाना जाता है? ये नोएडा को जाना जाता है। किसको जाना जाता है साथियों? नोएडा को जाना जाता है। और गाजियाबाद जो है ये ग्रीन बॉन्ड जारी करने वाला पहला नगर निगम है। क्या है? फर्स्ट नगर निगम है ग्रीन बॉन्ड जारी करने वाला। ठीक, ग्रीन बॉन्ड। और गौतम बुद्ध नगर जो है, अपने राज्य का गौतम बुद्ध नगर जिला जो है, यहाँ की साक्षरता दर सबसे अधिक है, साक्षरता दर सबसे अधिक है, ठीक, मैक्सिमम। तो उत्तर प्रदेश का सो विंडो किसे कहा जाता है साथियों? ये नोएडा को कहा जाता है। अगला प्रश्न है मित्रों, राज्य में कुल केंद्रीय विश्वविद्यालय की संख्या कितनी है? उत्तर प्रदेश में कुल कितने केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं? तो इसमें चार सामान्य है, चार जो है सामान्य विश्वविद्यालय है, सामान्य विश्वविद्यालय, सामान्य विश्वविद्यालय, और एक जो है ये कृषि विश्वविद्यालय है। ये केंद्रीय विश्वविद्यालय की बात चल रही है, नहीं तो आप सोचिए केवल एक ही कृषि विश्वविद्यालय है। ठीक, और एक क्या है? विमानन है, विमानन विश्वविद्यालय। विमानन जानते हैं? उड़ने वाला जो हवाई जहाज, इसमें सिखाया जाता है उड़ना और ये चलाना, अपना प्लेन उड़ाना, हेलीकॉप्टर उड़ाना। तो कितने हैं केंद्रीय विश्वविद्यालय? छह हैं। उत्तर प्रदेश में कुल केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या मित्रों छह है। चार सामान्य विश्वविद्यालय है, एक कृषि विश्वविद्यालय है और एक विमानन विश्वविद्यालय है। ठीक, अगला प्रश्न है मित्रों, बुंदेलखंड या पहाड़ी पठारी क्षेत्र की मुख्य फसलें निम्नलिखित में से कौन सी है? बुंदेलखंड या पहाड़ी पठारी क्षेत्रों की मुख्य फसलें कौन सी हैं? ऑप्शन ए है मित्रों दलहन, ऑप्शन बी है गन्ना, ऑप्शन सी है कपास, ऑप्शन डी है उपर्युक्त सभी। तो जो बुंदेलखंड का पहाड़ी या पठारी क्षेत्र है, यहाँ पर दलहन और तिलहन, दलहन और तिलहन, ये जो है तिलहन, ये मुख्य फसलें हैं यहाँ की। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। और गन्ना कहाँ होता है? ये तराई में ज्यादा होता है, गन्ना और चावल ये तराई में ज्यादा होता है, ठीक। बहुत ज्यादा तराई भी नहीं होती, नहीं तो वाटर लॉगिंग इसमें लग, पानी ज्यादा लग जाता है गन्ने में और गन्ने की फसल खराब हो जाती है। लेकिन चावल या धान की खेती अच्छी होती है तराई में, ठीक। अगला प्रश्न है साथियों, उत्तर प्रदेश का दक्षिण से उत्तर की चौड़ाई कितनी है? उत्तर प्रदेश का दक्षिण से उत्तर की चौड़ाई कितनी है? तो ये है 240 किलोमीटर। दक्षिण से उत्तर की चौड़ाई कितनी है? 240 किलोमीटर। और पूरब से पश्चिम, ईस्ट से वेस्ट कितनी है? 650 है। और उत्तर प्रदेश राज्य का कुल क्षेत्रफल कितना है? ये है 240 और 928, ऐसे इसको याद किए रहिएगा, किलोमीटर स्क्वायर। दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस किलोमीटर स्क्वायर उत्तर प्रदेश का टोटल क्षेत्रफल है, जो कि पूरे भारत का 7.33% योगदान करता है। ये पूरे भारत का 7.33 योगदान करता है अपना उत्तर प्रदेश, ठीक। तो उत्तर से दक्षिण 240 किलोमीटर और पूरब से पश्चिम 650 किलोमीटर और उत्तर प्रदेश का संपूर्ण क्षेत्रफल दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस। ये डाटा याद कर लीजिए, पीसीएस वगैरह में पूछ लिया जाता है, वनडे एग्जाम में तो इतना ही पूछा जाता है, इतना बहुत कम ही पूछा गया है, ठीक। और ये परसेंटेज भले वनडे एग्जाम में पूछ ले कि 7.33 पूरे देश का जो है उत्तर प्रदेश योगदान करता है, ठीक। अगला प्रश्न है साथियों, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा लैंड होल्डिंग्स को चिन्हित करने के लिए कितने अंकों का यूनिकोड जारी किया जाता है? उत्तर प्रदेश जैसे जमीन किसी की रहती थी और बेच कोई और लेता था फर्जी कागज वगैरह दिखा के, तो अब ऐसे एक प्रमाण पत्र दिया जा रहा है। आप आ, समझ लीजिए जो भूस्वामी है उसको एक प्रमाण पत्र दिया जा रहा है कि हमारा ये हमारी भूमि है। अब कोई अवैध नहीं बेच पाएगा कि जैसे दूसरा कोई बेच देता कि हम अपना जमीन बता के फर्जी कागज दिखा के। अब एक यूनिकोड जारी कर दिया गया है, वही पूछा गया ये यूनिकोड कितने अंकों का होता है, इसके बारे में आपको जानकारी भी होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपको नहीं पता रहेगा तो कोई दस अंक का दिखा देगा, कह देगा ये हमारा ये लैंड होल्डिंग यूनिकोड है या ये क्या कहते हैं कार्ड है, आप देख लीजिए। तो इसमें कितने अंकों का है, तो ये 16 अंकों का है साथियों। कितने अंकों का है? 16 अंकों का है। 12 अंकों का आपका आधार कार्ड होता है, आपके पास आधार कार्ड होगा जेब में, निकाल के देखिए, ये 12 अंकों का है, ठीक। और पैन कार्ड में कितने होते हैं? पैन कार्ड में पैन कार्ड में दस यूनिकोड होते हैं। कितने होते हैं? दस। ठीक, तो लैंड होल्डिंग रिकॉर्ड को कितने में? सोलह में, और आधार कार्ड में बारह होते हैं, पैन कार्ड में दस होते हैं। अगला प्रश्न है साथियों, जैविक उत्पादों की गुणवत्ता जांच हेतु प्रयोगशालाएं उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थापित की जा रही हैं? अभी देखो जै, जैविक उत्पाद या जैविक कृषि की जो है होड़ मची हुई है, हर आदमी जैविक खेती करना चाह रहा है। कारण क्या है कि हम इन रसायनों का प्रयोग कर करके खुद को इतना ब्लड प्रेशर और शुगर तमाम प्रकार की इतनी बीमारियां पैदा हो रही हैं कि लोगों को थक हार के जो है जैविक खेती करना पड़ेगा, अगर नहीं करेंगे तो बहुत परेशान रहेंगे। तो जैविक खेती की डिमांड अभी बढ़ रही है, तो उसी के लिए एक जिले को अभी चयनित भी किया गया मॉडल के रूप में। किसे चयनित किया गया? या हमीरपुर को चयनित किया गया है जैविक खेती के मॉडल के रूप में। अपने उत्तर प्रदेश में हमीरपुर को चयनित किया गया या चुना गया है। और जब जैविक खेती होगी तो उससे जो पैदा होगा उसकी गुणवत्ता जांच कैसे होगी, वो कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है? ये मेरठ और वाराणसी दो जगहों पर इसकी प्रयोगशालाएं की जा रही हैं कि जब जैविक खेती से आप जो भी उत्पन्न करके पैदा करके ले जाएंगे तो उसकी जांच भी होनी चाहिए, नहीं नहीं तो अब आप रासायनिक खेती करके ले जाएंगे और बता देंगे जैविक है तो उसका प्रमाणीकरण कैसे होगा जब अगर उसके लिए प्रयोगशालाएं नहीं रहेंगी। तो उसके लिए प्रयोगशालाएं कहाँ पर की जा रही हैं? ये मेरठ और वाराणसी में उपर्युक्त दोनों जो हैं ये दोनों जगहों पर स्थापित किया जा रहा है जैविक उत्पादों के लिए प्रयोगशालाएं। और हमीरपुर को जैविक खेती के लिए मॉडल गांव के रूप में चुना गया है। ये द मोस्ट आने वाला क्वेश्चन, अगर हाल ही में कोई पेपर होने वाला होगा अपने उत्तर प्रदेश का तो इसको जरूर देख लीजिएगा, ये पूछेगा हंड्रेड इन टेन परसेंट पूछेगा, ठीक। और अपने देश का पहला राज्य जो है सिक्किम है जैविक खेती करने वाला, जैविक जैविक खेती करने वाला वाला फर्स्ट स्टेट कौन सा है? ये सिक्किम है। देश का पहला राज्य जो है जो जैविक खेती के लिए जाना जाता है वो सिक्किम है, ठीक। अगला प्रश्न है साथियों, राज्य का पहला डॉग पार्क उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थापित किया गया है? देख रहे हैं कुत्तों के लिए पार्क बनाया जा रहा है, और इंसानों की बात ही छोड़ो, इंसान तो ऐसे ही कुत्ता बन गया आजकल। हाँ, आप समझ रहे हो किस सेंस में कह रहे हैं, सरकार को देख के और मौजूदा हालत, महंगाई वगैरह सब कुछ। आप अगर स्टूडेंट हैं, अच्छे स्टूडेंट हैं, गोदी मीडिया से नहीं रिलेट करते हैं, तो आप इन चीजों को समझ रहे होंगे कहने का मतलब, ठीक। तो खैर उसको छोड़िए, इसमें देखिए राज, राज्य का पहला डॉग पार्क उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थापित किया जा रहा है? तो ये मित्रों लखनऊ में किया जा रहा है। कहां पर? लखनऊ में किया गया है डॉग पार्क, ठीक। और गाजीपुर को क्या बोलते हैं? काशी की बहन बोलते हैं, काशी की बहन, गाजीपुर को काशी की बहन बोलते हैं। और यहाँ पर किसी की कब्र है, आप लोग कमेंट में बताइएगा किसकी कब्र है, ठीक। और काशी तो बनारस को बोलते ही हैं, ठीक। तो काशी की बहन किसे कहते हैं? गाजीपुर को कहते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, कुल चावल उत्पादन में उत्तर प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है? कुल चावल उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? आ, कुल चावल उत्पादन में भारत में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए है पहला, ऑप्शन बी है दूसरा, ऑप्शन सी है तीसरा और ऑप्शन डी है चौथा। तो चावल उत्पादन में हम लोग दूसरे स्थान पर है साथियों। किस आ, किस स्थान पे है? दूसरे स्थान पर। पहले स्थान पर क्या है? वेस्ट बंगाल है, डब्ल्यू बी। डब्ल्यू बी से वर्ल्ड बैंक मत समझिएगा, वेस्ट बंगाल है। पश्चिम बंगाल जो है ये पहले स्थान पे है चावल उत्पादन में और हम लोग दूसरे स्थान पे। हम लोग गेहूं के उत्पादन में सबसे ज्यादा है, ठीक। और अपने प्रदेश में सबसे ज्यादा गेहूं कहाँ होता है? ये गोरखपुर में होता है। कहाँ पर होता है साथियों? गोरखपुर में सबसे ज्यादा गेहूं का उत्पादन होता है, ठीक। अगला प्रश्न है मित्रों, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई कल्प योजना का संबंध इनमें से किससे है? उत्तर प्रदेश द्वारा एक योजना शुरू की गई कल्प योजना, उसका संबंध किससे है? ऑप्शन ए है मित्रों प्राथमिक शिक्षा से, ऑप्शन बी है माध्यमिक शिक्षा से, ऑप्शन सी है प्रावैधिक शिक्षा से और ऑप्शन डी है उच्च शिक्षा से। तो कल्प योजना का संबंध मित्रों ये प्राथमिक शिक्षा से है। किससे है? कल्प शिक्षा, कल्प योजना का संबंध प्राथमिक शिक्षा से है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है मित्रों, नवाबगंज झील उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? नवाबगंज झील उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? ऑप्शन ए है हरदोई, ऑप्शन बी है कन्नौज, ऑप्शन सी है लखनऊ, ऑप्शन डी है बरेली। तो लखनऊ में क्या है? लखनऊ में है करेला झील, करेला झील, करेला और इटौजा, इटौजा, इटौजा झील, ठीक। और ये नवाबगंज झील है, इसलिए हम लखनऊ का पहले बताएं कि नवाबों के शहर और से इससे को मत रिलेट करिएगा। ये नवाब नवाबगंज झील कहाँ पर है साथियों? ये कन्नौज में है। और हरदोई में क्या है? एक सांडी पक्षी विहार है। क्या है? सांडी पक्षी विहार। आपको थोड़ा सा ट्रिक बताए थे कि संडिल धोई हरदोई, ठीक, संडिल धोई हरदोई, ऐसे आप याद कर लीजिए। ऐसे देखने में तो आसान रहता है लेकिन भूल जाता है ज्यादा, तो ऐसे को रिलेट करके चीजों को याद करेंगे तो ज्यादा टाइम तक याद रहेगा और पेपर में आप सही कर ले जाएंगे, ठीक। तो नवाबगंज झील कन्नौज में है और हरदोई में क्या है? सांडी पक्षी विहार है। लखनऊ में क्या है? करेला और इटौजा झील है, ठीक। तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। तो साथियों प्रश्न हमारे इतने ही रहते हैं, तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और मित्रों आपको ढेर सारी शुभकामनाएं और बधाई जो हमारे परिवार को एक हज़ार आपने पूरा करवाया, एक हज़ार सब्सक्राइबर। हम उम्मीद करते हैं आप लोग आगे ही आगे भी ऐसे सहयोग बनाए रखेंगे। अगर आपका सहयोग बना रहा मित्रों तो हम अभी और और भी टीचर लाएंगे और भी विषयों के अध्यापक ले आएंगे और अच्छे से वो आपको पढ़ाएंगे और आप पढ़ेंगे। ठीक, तो मित्रों साथ बनाए रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।